हलो दोस्तों स्वागत है आप लोग का Almost Phone के एक और नए वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme X2 के कुछ hidden features के बारे में जिसका यूज करके आप काफी कमाल के चीज कर सकते हो दोस्तों अगर आप जानना चाहते है Realme X2 के hidden features को तो आप इस वीडियो को end सक देखिए और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लेगे तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और अपने दोस्तों के साथ share कीजेगा इसके अलोग दोस्तों आप हमें comment में बताएए कि आपको कौन सा feature सबसे best लगा और दोस्तों अगर आप smartphone या फिर gadget related वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चानल को चेक कीजिए अगर आपको हमारा चानल पसंद आया तो आप इसे subscribe कीजिए है तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले features की बात करते हैं इसका नाम है Supervision Night Step 2.0 दोस्तों यह एक camera का feature है और दोस्तों यह बहुत ही कमाल का feature है दोस्तों इस features का use करके आप Realme X2 के low light picture को काफी improve कर सकते हो लगवग 50% तक और दोस्तों यह feature Supervision Night Step 2.0 दूसरा version है यानि की Supervision का यह upgrade है दोस्तों यह आपको camera application में एक नया night mode करके देखने को मिलेगा है इस mode को on करके आप must photo को click कर सकते हो low light में इसका example आप देख सकते हो screen पर side by side दोस्तों एक तरफ मैंने normal photo को रखा है और दोस्तों एक तरफ मैंने Supervision Night Step 2.0 को रखा है और आप दोनों photo को देख कर आप compare कर सकते हो वहीं दोस्तों इस mode को आप ultra wide और portrait दोनों में भी use कर सकते हो तो दोस्तों आप next feature की बात करें तो यह एक कमाल का feature है और दोस्तों यह एक pro off feature है दोस्तों इस phone में आपको in display fingerprint sensor देखने को मिलता है और दोस्तों जब भी आप fingerprint sensor पर आप अपने finger को ले जाते हैं तो वहाँ पर एक animation होता है उस animation को आप change कर सकते हो दोस्तों इस phone में आपको 5 अलग-अलग animation देखने को मिलता है इसके लाओ दोस्तों आप एक और features को देख सकते हो जहां पर आप अपने finger को रखते हो वहाँ पर fingerprint का जो symbol रहता है उसे आप on या off रखते हो यह feature को आप off रखके आप अपने minor battery को save कर सकते हो लेकिन दोस्तों इसमें आपको Super AMOLED display देखने को मिलता है इसकी वज़ासे battery काफी कम use होती है उस light की वज़ासे तो दोस्तों next feature की बात पर तो दोस्तों यह वी एक camera related feature है और दोस्तों यह feature एकदम latest है क्योंकि दोस्तों यह feature आपको कोई और phone में देखने को नहीं मिलता है इसलिए यह काफी interesting है और दोस्तों इस feature का नाम है light book effect जी हां दोस्तों जैसे आप DSLR में वीडियो को background में blur कर सकते हो और यह कमाल का feature है दोस्तों क्योंकि दोस्तों यह feature का सिस्लाक्सिट फोन में देखने को मिलता है जैसे कि iPhone 11, OnePlus 70 Pro या फिर Samsung Galaxy S10 Plus और दोस्तों यह उन लोगों के लिए best है जो ज्यादा TikTok या फिर like video बनाते हैं और साथी साथ दोस्तों यह आपको front और back दोनों camera में देखने नहीं पता हो आप हमें comment में बताए और दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको video अच्छा लगा होगा अगर आपको यह video अच्छा लगा हो तो आप इस video को like जरूर कीजेगा और अपने friend के साथ share कीजेगा और दोस्तों अगर आप smartphone या फिर gadget related video देखना चाते हैं तो आप हमार चैनल पसंद है तभी उसे सब्सक्राइब किजेगा वीडियो देखने के लिए थैंक यू गुडबाय टेक केर